poshan tracker App की एक नई अपडेट में आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का फिर से बहुत बहुत स्वागत है। जैसे कि इस अपडेट में आप सभी को 13.1 की एक नई अपडेट आई है, इसके बारे में हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। जैसे कि 13.1 में क्या-क्या अपडेट आप सभी को देखने को मिल सकती है। जैसे कि यहाँ पे 13.1 का जो अपडेट आया है, इसमें आपको तीन नए बदलाव किए गए हैं, वो क्या-क्या है चलिए इस वीडियो में हम लोग जान लेते हैं। उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप लोग हमारे इस चैनल पर नए आए हैं और आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और हाँ, बहुत सारे ऐसे व्यूअर्स जो हैं हमारे इस वीडियो को देखते तो हैं लेकिन सब्सक्राइब और लाइक नहीं करते हैं, तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को लाइक करते रहिए ताकि हमें मोटिवेट मिलती रहे और हम आपके लिए इस प्रकार से नई नई वीडियोज़ लेके आते रहें। चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। जैसे कि आपको जो 13.1 का नया अपडेट आया है उसको जानने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे प्ले स्टोर में आ जाना है और प्ले स्टोर में आने के बाद यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है पोषण ट्रैकर। पोषण ट्रैकर लिख के जैसे ही सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पे देखिए अपडेट करने का ऑप्शन आ गया है। इस पर क्लिक करके हम यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो अपडेट है वो तेरह तारीख को आया है। पिछला जो अपडेट था वो ग्यारह तारीख के डेट में आया हुआ था। और यहाँ पे एरो वाले पे क्लिक करके यहाँ पे इसका जो वर्जन है वो चेक कर सकते हैं। तेरह पॉइंट वन का यहाँ पे अब वर्जन आ चुका है। और यहाँ पे सबसे पहले देख लीजिए कि जो अपडेट किया गया है, जैसे कि home visit list popup message change. जैसा कि आप लोग homevisit में जो लाभार्थियों का डेट डाल के सबमिट करते थे तो वहाँ पे जो मैसेज दिखा रहा था उसको यहाँ पे चेंज कर दिया गया है। और दूसरा जो अपडेट आया हुआ है A W activity update issue fixed, यानी कि poshan tracker App में जो दैनिक ट्रैकिंग का ऑप्शन आप लोग देख रहे थे, जहां पे नीचे में जाके आप लोग एक्टिविटी को भरते होंगे, तो वहां पे कल से जो प्रॉब्लम चल रही थी उसको यहां पे ठीक कर दिया गया है। तीसरा जो अपडेट है वो कोड ऑप्टिमाइजेशन का अपडेट आया हुआ है। चलिए यहाँ से हम लोग फटाफट से इस poshan tracker App को अपडेट कर लेते हैं और poshan tracker App में चल के देखते हैं कि वहाँ पे किस प्रकार का जो नया अपडेट है वो दिखा रहा है। यहाँ से आप लोगों को अपडेट कर लेना है और ये जब तक अपडेट हो रहा है तब तक आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो देखिए यहाँ पे अपडेट कंप्लीट ही होने वाला है। यहाँ पे ये poshan tracker पूरी तरीके से अपडेट हो चुका है। अब यहाँ से हम लोग सिंपली इसको ओपन करेंगे तो इस प्रकार से आपका poshan tracker ओपन हो रहा है। तो चलिए हम आपको पहले अपडेट की ओर लेके चलते हैं, जो कि यहाँ पे homevisit ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, इसमें ही कुछ चेंज किया गया है। अगर मान लीजिए आप लोग जो भी लाभार्थियों का यहाँ पे homevisit करके सबमिट करते हैं तो वहाँ पे आप लोगों को एक पॉपअप देखने को मिलता होगा, तो उस पॉपअप को यहाँ पे चेंज कर दिया गया है। जैसे कि मान लीजिए, चलिए किसी एक लाभार्थी का यहाँ पे हम कैटेगरी खोल के आपको दिखा देते हैं।
यहाँ पे किसी एक बच्चे की या किसी एक लाभार्थी कैटेगरी खोलिएगा और यहाँ पे जो ऑप्शन दिया गया है homevisit सबमिट करने का, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको आज का डेट, यानी कि जिस दिन आप लोग homevisit कीजिएगा उस दिन का डेट डालेंगे। तो यहाँ पे डेट डाल के जैसे ही सबमिट करेंगे तो यहाँ रिकॉर्ड अपडेशन इन प्रोग्रेस दिखा रहा है, यानी कि आप लोग का जो ये homevisit शेड्यूल है, पहले यहाँ पे रिकॉर्ड सक्सेसफुली अपडेट का मैसेज आता था, यानी कि सफलतापूर्वक अपडेट किया गया, इस प्रकार का मैसेज आप लोगों को देखने को मिल रहा था, लेकिन यहाँ पे प्रोग्रेस दिखा रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप लोग एक बार लाभार्थी को यहाँ पे सबमिट कर देते हैं तो उसका यहाँ पे जो डाटा है वो प्रोग्रेस में चला जाता है और कुछ टाइम बाद ये डाटा ऑटोमेटिक ही जो यहाँ पे है वो सबमिट हो जाएगा। चलिए यहाँ पे एक और करके दिखा देते हैं। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं रिकॉर्ड अपडेशन इन प्रोग्रेस, यानी कि यहाँ से जो लाभार्थी है वो हट जा रहा है फिर आ जा रहा है, लेकिन ये जो आपका डाटा है वो बाद में सबमिट हो जाएगा। तो इस प्रकार के यहाँ पर बदलाव किए गए हैं। लेकिन यहाँ पे जो homevisit डाटा है उसमें अभी कोई बदलाव नहीं किया गया है, पुराना वाला सिस्टम ही है। homevisit आप लोग नहीं कर पाएंगे, जो लेट वाले ऑप्शन में चल गया है। उसके बाद चलिए यहाँ पे जो दूसरा अपडेट है उसके बारे में हम लोग बात करते हैं। ये बेनिफिशरी वाली कैटेगरी को हम लोग ओपन करेंगे और यहाँ पे जो दैनिक ट्रैकिंग का ऑप्शन है जिसमें कि आंगनबाड़ी बहनें अपना दैनिक ट्रैकिंग में हाजिरी बनाती हैं, तो यहाँ पे जो गतिविधि वाला ऑप्शन है यानी आंगनबाड़ी एक्टिविटी, तो यहाँ पे आप लोग कल से ट्राई कर रहे होंगे तो यहाँ पे जो एक्टिविटी है वो सबमिट नहीं हो पा रहा था, ना ना यहाँ पे आप लोग क्लिक करके यहाँ पे इस ऑप्शन को भर पाते थे। तो अब यहाँ पे आप लोग क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आसानी से ये वो टिक लग जाएगा इस पर और आप लोग यहाँ पे इसको सबमिट कर पाएंगे। तो इस प्रकार से यहाँ पे इसको सुधार कर दिया गया है, आप लोग चेक कर लीजिएगा। फिर जो तीसरा अपडेट है वो उतना खास नहीं है, जैसे कि कोड ऑप्टिमाइजेशन के बारे में बताया गया है, कोड को अनुकूल किया गया है। लेकिन बात कर लेते हैं कि जो आ, पिछला अपडेट आया था जिसमें काफ़ी सारी गलतियां पाई गई थी, जो आधार वेरिफिकेशन वाला ऑप्शन है इसमें हम लोग बहुत सारे गलतियों को देखे होंगे। तो चलिए एक बार फिर से हम लोग देख लेते हैं कि जो आधार वेरिफिकेशन वाला ऑप्शन है इसको ओपन करके किसमें जो गलतियां हुई थी। जैसे कि यहाँ पे जो गलतियां हुई थी कि यहाँ पे जो भी लाभार्थी हैं, चाहे वो बच्चे हैं हो या गर्भवती महिला हो या स्तनपान कराने वाली महिला हो, सभी के नाम के आगे यहाँ पे सिर्फ गर्भवती महिला का ही आइकन दिखा रहा है। इससे हम लोग को पता नहीं चल पा रहा है कि ये जो बच्चे हैं किस कैटेगरी के हैं, लेकिन यहाँ पे आइकन दिया जाता तो हम लोग आसानी से यहाँ पे पहचान कर लेते। और जैसे कि आपको बताते चले कि इस कैटेगरी में आप लोग देखेंगे तो सिर्फ टी एच आर के ही लाभार्थियों का यहाँ पे आधार वेरिफिकेशन वाले ऑप्शन में ऐड किया गया है। जो 0 से 6 माह के बच्चे हैं और जो 3 से 6 साल के बच्चे हैं उनका यहाँ पे नाम नहीं दिखा रहा है। तो अगर आप लोगों के poshan tracker App में इस प्रकार के नाम दिखा रहे हैं जो बच्चे हैं ती-, 0 से लेकर 6 माह और 3 से लेकर 6 साल वाले बच्चे, तो आप लोग हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो अभी आप लोगों को वेट कर लेना है और घबराना नहीं है, ये जो प्रॉब्लम है वो आपको नेक्स्ट अपडेट तक ठीक कर दी जाएगी। तो अगर आप लोगों को poshan tracker App से रिलेटेड कोई भी सवाल या सुझाव हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स के नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई देने की कोशिश ज़रूर करूंगा। फिलहाल इस अपडेट में बस इतना ही। अगर आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इस वीडियो को और भी आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। जय हिंद।